आज हम बनाएंगे ये एकदम डिफरेंट और यूनिक तरीके से बना हुआ seven spoon death by chocolate cake. आज के इस cake में ना बहुत सारी चीज़ें खास हैं। सबसे पहले तो ये कि इसमें हमें कोई मेजरिंग कप्स, कोई टूल्स या गैजेट्स की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा घर का चम्मच जिसे हम रूटीन में दाल, सब्ज़ी, चावल खाते हैं, उसी से ही सारी चीज़ें मेजर करेंगे। और सिर्फ चार चम्मच मैदे के साथ हम बनाएंगे अपना ये 700 ग्राम का chocolate cake. और इस cake में हमें कोई क्रीम भी यूज़ नहीं करनी है, ना ही कोई फ्रेश क्रीम, ना व्हिपिंग क्रीम और ना ही कोई मलाई। बिल्कुल सिंपल से Ingredients हैं और सिंपल सी ही रेसिपी है। तो अब अगर आप पहली बार भी cake बना रहे हो ना, तो पहली बार में ही एकदम परफेक्ट cake आप बनाकर तैयार कर सकते हो, ये मेरी गारंटी है आपसे। और हाँ, बिना एग्स और बिना अवन कढ़ाई में ही बेक किया मैंने इसे, तो बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है। चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू कर लेंगे। तो सबसे पहले हम अपने cake का बैटर बनाएंगे। और जैसे कि आज के cake का नाम है 7 Spoon Cake, यानी कि आज के cake की जो Measurements है ना, उसके लिए हमें इस तरह के कोई Measuring Cups नहीं चाहिए। जनरली मैं अपने जितने भी केक्स की रेसिपीज़ आपको बताती हूँ तो हमेशा Measurements इन कप्स के अकॉर्डिंग ही बताती हूँ। बट आज के जो cake है इसमें हमें ऐसे Measuring Cups नहीं यूज़ करने हैं, बल्कि हम यूज़ करेंगे ये चम्मच। ये नॉर्मल चम्मच है जो हम घर में दाल, सब्ज़ी, चावल खाने के लिए यूज़ करते हैं। इसी चम्मच से आज हम अपनी सारे Ingredients की Measurements करेंगे। तो कोई फैंसी, कोई स्पेशल टूल्स की ज़रूरत नहीं है, बस सिंपल सा रेगुलर चम्मच जो हम सबके घर में है, इसी के साथ हम अपना परफेक्ट cake बनाएंगे। और हाँ, जैसे कि नाम है 7 Spoon Cake, तो स्पून तो हो गया चम्मच, और 7 का मतलब है कि जो भी इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे ना, वो सात सात चम्मच ऐड करेंगे। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है Oil, जिसके लिए यही चम्मच यूज़ किया मैंने, और इसमें से हम डालेंगे 7 चम्मच Oil. तो इस तरह से हमें बस चम्मच को लेते जाना है और बोल में डालते जाना है। तो ये 7 चम्मच Oil हो गया। और इसके बाद सेकंड इंग्रेडिएंट है दही, जिसके लिए फिर से हम यही सेम चम्मच यूज़ करेंगे। चम्मच अलग-अलग मत करिएगा, एक ही तरह का यानी कि एक ही साइज़ का चम्मच लीजिएगा। सो 7 चम्मच ही मैंने इसमें दही डाल दिया है। और अगला इंग्रेडिएंट आता है पिसी हुई चीनी, तो 7 चम्मच ही हम इसमें डालेंगे ये पिसी हुई चीनी। सेम चम्मच ही लिया है मैंने अभी भी। और हाँ, अगर आप इस cake को एग्स के साथ बनाना चाहते हो ना, तब आप दही की जगह इसमें 2 एग्स डाल लीजिएगा। तो बस इन तीनों चीज़ों को हमें पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है, जैसे हम रूटीन में रेगुलर cake के साथ करते हैं। 30-40 सेकंड तक मिक्स करिए, ये क्रीमी हो जाएगा। और इसके बाद अब इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे जिसमें हमें डालने हैं अपने ड्राई Ingredients. और क्योंकि हम बना रहे हैं chocolate cake, तो मोटे-मोटे जो ड्राई Ingredients हैं वो है हमारे पास मैदा और Cocoa Powder. तो दोनों की टोटल क्वांटिटी हम 7 चम्मच लेंगे, जिसमें से 4 चम्मच मैं डाल रही हूँ मैदा, और बहुत ज़्यादा ऊपर तक भरकर चम्मच नहीं लिया है, एक नॉर्मल सा रेगुलर चम्मच ही भरा है मैंने। और 3 चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ Cocoa Powder. आप चाहो तो मैदे की क्वांटिटी को बढ़ा के Cocoa Powder की क्वांटिटी को थोड़ा कम भी रख सकते हो अगर आपको ज़्यादा चॉकलेटी नहीं करना है। और अगर आप प्लेन वैनीला cake बनाना चाहते हो तो आप 7 के 7 चम्मच ही इसमें मैदा डाल दीजिएगा, Cocoa Powder को हटा दीजिएगा।
आ, इसके बाद अब Baking Powder और Baking Soda को मेजर करने के लिए हमें लेना है छोटा वाला चम्मच, जो हमारे घर में छोटा चम्मच होता है जिसे हम चाय पत्ती वगैरह मेजर करते हैं। आप देख रहे हो कि ये चम्मच रेगुलर चम्मच से छोटा है, तो ये वाला चम्मच लेना है और इसके अकॉर्डिंग हमें Baking Powder डालना है एक छोटा चम्मच। और आप देख रहे हो कि मैंने बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरा है, एक लेवल में ही है ये Baking Powder. और इसी चम्मच से हम मेजर करके डाल देंगे आधा छोटा चम्मच Baking Soda और साथ में एक पिंच नमक डाल देंगे और इन सारे ड्राई Ingredients को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध, जिसके लिए फिर से वही बड़ा वाला चम्मच लिया मैंने और इसके अकॉर्डिंग हम डाल देंगे सात बड़े चम्मच दूध। दूध जो है ये उबला हुआ है और रूम टेम्परेचर के ऊपर है। और इसके बाद अब हम इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे, जिसके लिए मैं विस्क यूज़ कर रही हूँ और इसके साथ बिल्कुल हल्के हाथों से और एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। आप चाहो तो स्टेज पर स्पेचुला भी यूज़ कर सकते हो, बस बैटर को ओवर मिक्स मत करिएगा। अच्छा, एक और चीज़ कि इस बैटर में ना सारी क्वांटिटीज़ बिल्कुल फिक्स रहेंगी, बस सिर्फ दूध की क्वांटिटी हो सकता है कि आपको थोड़ी सी ज़्यादा ऐड करनी पड़े, वो भी मैदे की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करेगा। मैंने सात चम्मच ही दूध ऐड किया है और आप देख रहे हो कि cake के बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो हमें इस तरह की रिबन जैसी रखनी है। तो जब ऐसी कंसिस्टेंसी आ जाए तब तक दूध ऐड कर लीजिएगा। तो बस इस बैटर को अब हम डालना है मोल्ड में और मोल्ड के लिए ना मैंने आज पाँच इंच का मोल्ड लिया है, जिसको Oil से ग्रीस करके पहले इसमें बटर पेपर लगाया और इसको भी ग्रीस कर लिया है। तो इसमें अब हम अपना ये बैटर डाल देंगे और इसे थोड़ा सा टैप करेंगे। और इसके बाद अब हम इसे बेक करने के लिए रखेंगे, जिसके लिए मैं आज कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ। और मोटे तले की कढ़ाई में ना मैंने नमक डाल के स्टैंड रख दिया था और ऊपर से ढक के इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक अच्छे से गर्म किया। और ये कढ़ाई अब काफ़ी अच्छे से गर्म है, तो अब हम अपना ये मोल्ड इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार आप इसको अठारह उन्नीस मिनट के बाद में ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आप इस cake को अवन में बेक करना चाहते हैं तो आपको इसको प्री हीटेड अवन में एक सौ अस्सी डिग्री पर बेक करना है तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस cake को रखे हुए ना मुझे पूरे पच्चीस मिनट हुए हैं और आप देख रहे हो कि cake काफ़ी अच्छे से फूल गया है। सेंटर में जब टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये भी बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि cake अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और किसी कपड़े से ढक कर ना एक साइड पर रख देंगे ताकि cake जो है ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। और इसके बाद अब हम अपने इस cake की आइसिंग के लिए बनाएंगे chocolate ganache. और आज के इस गनाश के लिए ना हमें कोई क्रीम यूज़ नहीं करनी है, ना ही कोई फ्रेश क्रीम और ना ही व्हिपिंग क्रीम। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने यहाँ पर ये दो सौ ग्राम डार्क Compound Chocolate ली है, जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और इस चॉकलेट में ना अब हम डालेंगे एक चौथाई कप दूध। नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला उबला हुआ दूध है। और चम्मच के अकॉर्डिंग अगर मैं बताऊं तो ये है पाँच से छः बड़े चम्मच दूध।
और साथ में क्योंकि दूध में फ़ैट कम रहता है, क्रीम में फ़ैट ज़्यादा होता है, और इस chocolate ganache में हमें थोड़ा सा फ़ैट ऐड करना है, जिसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ये दो चम्मच जितना Butter, अमूल सॉल्टेड Butter ही लिया मैंने इसके लिए। अच्छा, इन तीनों चीज़ों को अब हमें मेल्ट करना है। डबल बॉयलर मेथड पे मेल्ट कर सकते हैं हम इसे। और जिसके लिए मैंने ना यहाँ पर ये एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को काफ़ी अच्छे से गर्म करके लिया है और इसके ऊपर हम अपना ये चॉकलेट वाला बोल रख देंगे। अच्छा, ध्यान रखिएगा कि बोल के नीचे का सरफेस पानी को टच नहीं होना चाहिए। बस इस तरह से इस बोल को रख के अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। पानी से जो हीट आएगी उस वजह से चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। और मेल्ट करते हुए अगर आपको लगे कि पानी थोड़ा ठंडा हो गया है तो वापस से पानी को गर्म कर लीजिए और फिर इसको मेल्ट करिए। तो इस तरह से भी कर सकते हो, या फिर आप सॉस पैन को फ्लेम के ऊपर ही रखे रहना दो और लो फ्लेम के ऊपर बोल को रख के इस तरह से करते रहिए, या फिर माइक्रोवेव भी यूज़ कर सकते हैं आप मेल्ट करने के लिए। तो बस हमारी ये चॉकलेट मेल्ट हो गई है और इसी के साथ हमारा ये लशियस chocolate ganache तैयार हो गया है। आप देख रहे हो कि कितना ग्लेज शाइन है इसमें। तो आपने देखा कि बिना किसी क्रीम के बनाया हमने ये गनाश। अच्छा, इस गनाश को अब हम फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं। पंद्रह बीस मिनट के लिए या थोड़ी और देर के लिए, तब तक जब तक कि ये जो गनाश है ना ये थोड़ा सा सेट होकर स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। आ, इसके बाद अब चलेंगे cake की तरफ। तो ये cake अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। इसको पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग करेंगे और फिर किसी भी बोर्ड या प्लेट के ऊपर निकाल लो इसे, बहुत ईजीली बाहर आ जाएगा ये cake. तो बस इसी के साथ तैयार हो गया है हमारा ये सिर्फ चार चम्मच मैदे के साथ बना हुआ chocolate cake. आप देख रहे हो कि cake कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। और ये जो cake है ना, यानी कि ये स्पॉन्ज जो है ये वज़न में है 273 ग्राम्स, यानी कि सिर्फ चार चम्मच मैदे से हमारे पास ये 250 ग्राम से भी ज़्यादा का स्पॉन्ज cake बनकर तैयार हो गया है। अच्छा, इस cake को अब हम पहले लेयर्स में कट करेंगे और क्योंकि मेरा cake ऊपर से बिल्कुल फ्लैट ही बना है तो इसको मैं ऊपर का टॉप भी रिमूव नहीं कर रही हूँ, और वैसे भी ऊपर इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना, रिमूव करने की भी ज़रूरत नहीं है मुझे। तो सबसे पहले मैं इसको तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ। साइड पे कट लगाए मैंने और फिर हम थ्रेड के साथ इसको कट कर लेंगे। आप जैसे कंफर्टेबल है वैसे कट कर लीजिए। और अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप, कितना एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी जालीदार है। क्या आपको लग रहा है कि सिर्फ चार चम्मच मैदे से ये cake बनकर तैयार हो गया और वज़न में भी ढाई सौ ग्राम से भी ज़्यादा है ये। तो अगर आपके पास मेजरिंग टूल्स नहीं है ना, आप इस तरह से बनाइए, परफेक्ट cake बनेगा आपका ये। हाँ, इसके बाद अब हमने ये जो गनाश सेट होने के लिए रखा था, अब आप देख रहे हो कि ये भी सेट हो गया है और एक स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में है ये। अच्छा, इस गनाश को ना हम एक मिनट के लिए चम्मच से ही इस तरह से विप कर लेंगे। ऐसा करने से गनाश थोड़ा सा लाइट हो जाएगा और एक क्रीमी सी कंसिस्टेंसी में आ जाएगा जो ईजिली स्प्रेड हो सके। और आप देख रहे हो कि बिना क्रीम का बना हुआ ये गनाश है, कितना लशियस लग रहा है, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये क्रीम के साथ नहीं बल्कि घर में पड़े हुए दूध के साथ बनाया इसे हमने।
तो बस गनाश भी तैयार हो गया है। इसके बाद अब हम अपने cake की आइसिंग कर लेंगे, जिसके लिए सबसे पहले एक टिश्यू पेपर को गीला किया मैंने और इसके ऊपर मैं अपना cake बोर्ड रख रही हूँ ताकि cake बोर्ड इधर उधर घूमे नहीं जब हम इसकी आइसिंग करें तो। इसके ऊपर सबसे पहले हम अपना ये थोड़ा सा गनाश लगा देंगे और इसके ऊपर रखेंगे cake की पहली लेयर और इसे मॉइस्ट करेंगे शुगर सिरप के साथ। शुगर सिरप बनाने के लिए मैंने आधा कप गर्म पानी में एक चम्मच चीनी को घुलने तक मिक्स किया और फिर उसके बाद जब ये पानी रूम टेम्परेचर पर आ गया ना, तब हम इसे cake को मॉइस्ट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। और इसके ऊपर अब मैं लगा रही हूँ ये गनाश, मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल कर लिया इसे और आप देख रहे हो इसकी कंसिस्टेंसी, इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है ये। तो अगर आप क्रीम से गनाश नहीं बनाना चाहते हो ना, तो इस तरह से आप दूध के साथ भी बना सकते हो इसे। अच्छा, गनाश को अगर स्प्रेड करने में थोड़ी प्रॉब्लम आए ना, तो हल्का सा स्पैचुला को गर्म पानी में डिप कर लीजिएगा और फिर उसको टॉवल से पोंछ के हल्का स्पैचुला गर्म हो गया, फिर उसको क्रीम के ऊपर यूज़ करिए, यानी कि गनाश के ऊपर, ये अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। तो बस मैंने अब cake की सेकेंड लेयर रख के इसको भी मॉइस्ट किया और इसके ऊपर भी गनाश लगा लिया है और फिर रखी थर्ड लेयर और इसको भी अच्छे से मॉइस्ट करके अब हम पूरे cake को ही गनाश से कवर कर रहे हैं। और इसकी फिनिशिंग के टाइम पे कहीं पे भी आपको लगे कि स्प्रेड नहीं हो रहा है तो बस स्पैचुला को हल्का सा गर्म पानी में डिप करके टॉवल से पोंछ लीजिए। इस गर्म स्पैचुला से हल्का हल्का गनाश को फिनिश करिए, बहुत ईजिली फिनिश हो जाएगा ये। तो बस ये थोड़ी सी फिनिशिंग कर ली है मैंने। और इसके बाद अब बारी आती है इसकी गार्निशिंग की, जिसके लिए सबसे पहले इसकी साइड्स पे मैं लगाऊंगी ये चोको चिप्स। ये नॉर्मल रेगुलर चोको चिप्स हैं, तो इस तरह से cake की साइड पे लगा दूंगी मैं इसे और पूरी साइड को कवर कर रही हूँ मैं। पहले मैंने आपके साथ एक death by chocolate cake की रेसिपी शेयर की थी जिसमें मैंने पूरे cake को ही चोको चिप्स से कवर किया था। आप चाहो तो वैसे कर सकते हो, बट अब की बार मैं सिर्फ साइड पे लगा रही हूँ। तो इस तरह से सारी साइड को मैंने चोको चिप से कवर कर लिया है। और इसके बाद अब ये जो बचा हुआ गनाश था मेरे पास, इसको मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल किया और इसके आगे एक नोज़ल लगाई और इसके साथ मैं इसके ऊपर ये बाउंड्री बना रही हूँ। आप जैसे चाहो वैसे अपने cake को गार्निश कर सकते हो। और इसके बाद अब इस cake के सेंटर में रखने के लिए ना मैं आपके साथ एक चॉकलेट की बहुत ईजी डेकोरेशन शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए थोड़ी सी डार्क Compound Chocolate ली मैंने। आप कोई भी अपनी मनपसंद चॉकलेट ले सकते हो और इसको ना हमें माइक्रोवेव में या फिर डबल बॉयलर मेथड पे मेल्ट कर लेना है। और इसके बाद अब मैंने लिया है कुछ इस तरह का ये मोल्ड। ये मोल्ड्स हैं, ये आपको मार्केट में या ऑनलाइन बहुत ईजिली मिल जाएंगे। अगर ये भी नहीं है तो इसके अलावा क्या तरीका आप यूज़ कर सकते हो घर पर पड़े सामान के साथ, वो बताइएगा मुझे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं वो वाला तरीका भी शेयर करूँगी। अच्छा, करना क्या है, इस मेल्टेड चॉकलेट को इस मोल्ड में इस तरह से डालते जाना है और फिर इसके बाद उसको थोड़ा सा टैप कर लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट बाहर लगी है उसको स्पैचुला के साथ हटा देंगे। और इसके बाद अब इस मोल्ड को उठा के ना हम फ्रिज में रख देंगे पाँच सात मिनट के लिए। चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाएगी और हमारी चॉकलेट डेकोरेशन तैयार हो जाएंगी। तो बस दस मिनट तक ही फ्रिज में रखा था मैंने इसे, ये अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे, क्योंकि ये सिलिकॉन का मोल्ड है तो बहुत ईजिली ये डीमोल्ड हो जाएगी। और इसी के साथ हमारी ये चॉकलेट डेकोरेशन तैयार हो गई है।
तो बस इसी तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट तरह के मोल्ड्स यूज़ करके इन चॉकलेट डेकोरेशंस को बना सकते हो। तो बस इन गार्निशिंग्स को अब मैं लगाऊंगी अपने cake के ऊपर। तो इसमें से ये दो गार्निशिंग्स ली मैंने और इसको मैं सेंटर में इंसर्ट कर रही हूँ कुछ इस तरह से। और साथ में थोड़े से चॉकलेट वेफर्स लिया मैंने एक और उसको ना सेंटर से कट करके दो पार्ट्स में डिवाइड किया और इसको इंसर्ट कर रही हूँ। और इसके बाद ना मुझे अपने cake के ऊपर एक चेरी रखनी थी थोड़ा सा कलर ऐड करने के लिए, बट चेरी आज मुझे नहीं मिली। तो मैं क्या कर रही हूँ कि मेरे पास ना मिक्स फ्रूट जैम रखी थी, उसको मैंने इस तरह से राउंड बॉल की शेप में निकाल लिया और फिर इसको रख देंगे सेंटर में। तो बस इसी के साथ कंप्लीट हुआ हमारा आज का ये seven spoon death by chocolate cake. आप देख रहे हो कि देखने में ही कितना प्रोफेशनल लग रहा है ये। तो बस इस cake को बीस पच्चीस मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रखिए और फिर हम इसको सर्व कर लेंगे। तो कैसा लगा आपको आज का ये 7 Spoon Chocolate Cake? है ना बहुत ही आसान, बिना किसी स्पेशल टूल, सिर्फ चम्मच से सारी चीज़ों को मेजर कर लिया हमने और चार चम्मच ही मैदा यूज़ किया है। और chocolate frosting में भी कोई क्रीम नहीं गई है, सिंपल सा दूध जो सबके घर में होता है। और हाँ, चॉकलेट भी अगर आपके पास डार्क कंपाउंड ना हो ना तो आप डेयरी Milk या कोई भी अपनी मनपसंद चॉकलेट ले सकते हो। और इस cake का जो वज़न है वो है अब सात सौ ग्राम। तो ढाई सौ ग्राम की हमारी स्पॉन्ज थी, बाकी सारी चीज़ें ऐड करने के बाद फाइनल इसका जो वेट आया है वो है सेवन हंड्रेड ग्राम्स। तो सिर्फ चार चम्मच मैदे से हमने ये सात सौ ग्राम का cake बना लिया, जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी और बहुत टेस्टी है। इस cake को ना आप दस सेकंड के लिए एक बार माइक्रोवेव करके फिर सर्व करके देखिएगा, सब आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो बनाइए आप भी फटाफट से इस cake को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।